तो हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। पर जैसा कि वीडियो के ऊपर ही थंबनेल है, मेरे फेवरेट, My Favourite Questions. मैंने इन क्वेश्चंस को, इन सवालों को अपना फेवरेट क्यों कहा है, क्यों है मेरे फेवरेट ये, तो मैं आपको बताता हूँ कि ये मेरे फेवरेट क्यों है। ठीक है, देखिए mathematics वैसे तो मेरी फेवरेट है और मैं इंग्लिश को भी प्रेफर करता हूँ। ये सवाल ऐसे हैं मेरे लिए एक ट्रिक जैसी, एक ट्रिक जैसे, जैसे कि किसी सर्वसमकाएँ होती हैं, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कोई कोई रूल होता है, स्ट्रक्चर होता है जो कि हम बहुत दिन नहीं लगाते हैं, अप्लाई नहीं करते हैं, तो वो भूल जाते हैं। तो जब भी मैं इन सवालों को हल करता हूँ तो इसमें बहुत सारे स्ट्रक्चर, बहुत सारे रूल्स इंक्लूड हो जाते हैं, जिससे दोस्तों एक ही सवाल को हल करने पर मेरे बहुत से रूल्स revise हो जाते हैं, दोहरा जाते हैं। गणित में मुझे लंबे सवाल लगाना अच्छा लगता है, क्योंकि जितना लंबा हम सवाल लगाते हैं उतना ज़्यादा हमारा मैथ जो है revise होती है, एक्सरसाइज होता है हमारे माइंड का। ठीक है, तो जितना ज़्यादा हम लंबे सवाल लगाते हैं तो उतना ज़्यादा हम गणित में और अच्छे होते हैं। हमारी जो छोटी-छोटी कमियां हैं, जो छोटी-छोटी मिस्टेक्स हैं, और अच्छी क्लियर होती हैं जब हम किसी लंबे सवाल को लगाते हैं। ठीक है, तो यदि आप भी मेरे इंपॉर्टेंट सवाल, यानी कि जो मेरे फेवरेट सवाल हैं, उनको यदि आप लोग पढ़ना चाहते हैं या फिर उनको देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो उन सभी वीडियोज़ की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पर दे दी है। सो प्रिय छात्रों, मैं आपको भी यही सलाह दूंगा कि यदि आप अपने मैथ को मजबूत करना चाहते हैं, आप अपने mathematics को, गणित को और अच्छा, ए, मतलब जो छोटे-छोटे doubts हैं मैथ में, वो क्लियर करना चाहते हैं, तो इन सवालों को एक बार ज़रूर हल कीजिए। मैंने बताया तो है ही कैसे करना है, तो उन सवालों को करिए एक या दो बार, एक बार नहीं बनता दोबारा ट्राई करिए, दोबारा ट्राई करिए। यदि उनको आप हल कर लेते हैं तो आप चाहे कक्षा 9 में पढ़ते हैं या फिर कक्षा 10 में, कक्षा 11 में, कक्षा 12 में, या फिर आप बीएससी फर्स्ट ईयर में हैं या फिर बीएससी सेकेंड ईयर में या बीएससी थर्ड ईयर में, आप किसी भी क्लास में हैं, आप मैथ को पानी की तरह पियेंगे, यानी कि आपको मैथ एकदम ईजी लगने लगेगी इन सवालों को हल करने के बाद।